ये रिकैप क्या है देखिए जल्दी से। हमने यही बात की थी क्या कल? हमने गामा इंटीग्रल सीखा था जिसकी रेंज थी जीरो से कहां तक, इन्फिनिटी। एक्स की पावर क्या थी और e की power minus lambda x, right, d x. तो इसका आंसर क्या था बताओ? अल्फा माइनस वन से एक नंबर बड़ा अपॉन लैम्डा की पावर, और जो अल्फा और लैम्डा जो दो नंबर हैं ये जीरो से बड़े हैं, ये क्या है जीरो से। पहली बात आपने ये पढ़ा था कि गामा अल्फा क्या होता है, अल्फा माइनस वन फैक्टोरियल ना, कब? जब अल्फा क्या होगा एक, अरे इंटीजर। दूसरा आपने ये भी पढ़ा था कि गामा अल्फा होगा alpha minus one gamma alpha minus one, right. अगर अल्फा माइनस वन कोई भी जीरो से बड़ा नंबर है तो, नॉट नेसेसरली एन इंटीजर। आपने ये भी पढ़ा था कि गामा वन वन होता है और गामा हाफ रूट पाई होता है बेटा, याद है आपको? हम्म, हम्म। तो हमने लास्ट क्लास में शॉर्टकट सीखा था, गामा इंटीग्रल वाला शॉर्टकट। बहुत कुछ नया नया सीखेंगे अभी तो। इसमें भी दो शॉर्टकट सीखे थे और, कि कभी भी जीरो से इन्फिनिटी में e की power minus lambda x dx आ जाए तो क्या आंसर लिखोगे? यस बेटा, कभी भी जीरो से इन्फिनिटी में x e की पावर माइनस लैम्डा x आ जाए तो मेरे बेटा वन, यस है ना, ये भी बताई थी ना बात। हाँ, तो ये रिकैप था लास्ट क्लास का। अब आगे चलते हैं आगे। <clears throat> पहले बताओ ये रेंज जीरो से इन्फिनिटी क्यों है? Why this range is zero to infinity? Negative. Yes बेटा, लॉस, इंतजार, तुम किसी का इंतजार माइनस में कर सकते हो मेरे बेटा? नहीं, है कि नहीं? तो ये सब जो एग्जाम्पल्स होते हैं बेटा, क्रिकेट का स्कोर कुछ भी, ये सब जीरो से होते हैं ना आगे, है ना, राइट है। अब ये गामा इंटीग्रल सीखा था, आज सीखेंगे पहले बीटा इंटीग्रल। ये भी एक शॉर्टकट है हमारा, ये भी शॉर्टकट है मेरे बेटा, बीटा इंटीग्रल। पहले सुनिए फिर लिखिएगा प्लीज, लिखने का समय मिलेगा। रेंज है जीरो से वन। बोला सर जीरो से वन रेंज क्या है, ये तो लॉस नहीं है। अरे है ना, <clears throat> लेकिन हम प्रोबेबिलिटी तो निकालते हैं ना बेटा, और प्रोबेबिलिटीज किसके बीच में आती हैं? जीरो से वन में आती है, क्योंकि है ना चांसेस ऑफ अकरेंस। तो ये, ये एक्सप्रेशन 90% क्वेश्चन तो गामा इंटीग्रल से हो जाएंगे आपके, 2% क्वेश्चन बीटा से होंगे, 2% होंगे लेकिन। तो कैसा एक्सप्रेशन होगा बेटा, इधर ध्यान से, x की पावर है मेरे बेटा a माइनस वन, और वन माइनस एक्स की पावर है b minus one d x, इस तरह का एक्सप्रेशन अगर आ जाए तो आंसर बताओ, ए माइनस वन से एक नंबर बड़ा, ए माइनस वन से एक नंबर बड़ा ए, बी माइनस वन से एक नंबर बड़ा, answer is beta A B.
A B
हमने कोई इंटीग्रेशन नहीं, कोई बाय पार्ट्स नहीं किया है, बीटा ए बी है। अब बीटा ए बी क्या होता है बताते हैं अभी दोबारा से, प्लीज मेरे साथ सारे बच्चे। क्या ये एक्सप्रेशन मेरे बच्चों बीटा इंटीग्रल है कि नहीं, पहले ये बताओ, है ना बेटा? ये वन, ये वन, बताओ वन से बड़ा नंबर टू कॉमा, यस बेटा। अच्छा मेरे बच्चे, ये एक्सप्रेशन बीटा इंटीग्रल है क्या? क्या बोलूं बेटा इसको answer beta three comma two. Okay, क्या ये एक्सप्रेशन भी बीटा है बेटा? बीटा वन सेवन होगा ना बेटा, क्योंकि एक्स की पावर क्या है यहां? हाँ बेटा, मेरी बात समझ में आ गई कि नहीं आई? आ गई ना? तो देखो ऐसे एक्सप्रेशन कई बार सॉल्व करने में दिक्कत आती है। तो ये क्या आंसर हुआ बेटा?
Beta three comma
सिक्स। वंडरफुल। पहले इतना लिखो, फिर मैं इसका बीटा का मतलब बताता हूं मेरे बच्चे। हो गया? चलिए देखिए, अब ये बीटा ए बी क्या है? बीटा ए बी है मेरे बेटा gamma A gamma B gamma A plus B, ये है बीटा ए बी। और, और ये पहली बात। दूसरी बात, आप बीटा ए बी लिखो या बी ए लिखो, इससे हमें फर्क नहीं पड़ता है। बोले सर ऐसा क्यों बोल रहे हो आप? अरे जो एक्सप्रेशन था उसमें वन माइनस एक्स पहले लिखो या एक्स बा-, बाद में लिखो, उससे फर्क नहीं पड़ता ना बेटा। अरे ठीक है, हाँ ओके। नाउ एग्जाम्पल जो हमारा था मेरे बच्चों, इधर देखो मेरे साथ जरा एक बार। तो बीटा टू थ्री क्या होगा मेरे बेटा? Gamma two right, gamma three upon gamma, what is gamma two, gamma three, gamma five. क्या आंसर वन बाय ट्वेल्व होगा मेरे बच्चों?
तो इंटीग्रेशन ना करने देंगे तुम्हें, टेंशन मतलब। <laughs> एक्चुअली क्या है, पहले तो थोड़ा सा मैं इंटीग्रेशन कराता भी था, क्योंकि पहले ऑफलाइन एग्जाम होता था, तो ऑफलाइन आंसर स्क्रिप्ट पे ना स्टेप बाय स्टेप लिखना पड़ता था आपको। अब हो गया एग्जाम क्या, ऑनलाइन। अब ऑनलाइन एग्जाम में सर आप शॉर्टकट क्यों बता रहे हो, ऑब्जेक्टिव टाइप एग्जाम है क्या? नहीं, एक्चुअली क्या है, तीन घंटे में आपको पेपर सॉल्व भी करना है और टाइप भी करना है, सॉल्व भी करना है। और तो मेरा एम रहता है कि मैं डेढ़ घंटे से एक घंटा पैंतालीस मिनट में आप अपना पेपर सॉल्व करके खत्म कर लें, फिर तसल्ली से बैठ के आप टाइप करें। अच्छा बाद में टाइप क्यों करें? अरे भाई टाइम कम बचेगा तो तीन स्टेप की जगह दो तो लिख दूंगा, पर स्टेप तो पूरे लिख दूंगा। अरे समझे कि नहीं? पांच स्टेप हैं, तीन में खत्म कर लूंगा स्पीड बढ़ाने के लिए अपनी। तो क्योंकि दोनों काम करने हैं, सॉल्व भी करना है और टाइपिंग भी, वहां तो मेरा कोई स्टेप देख नहीं रहा मैं क्या कर रहा हूं। अरे समझ रहे हो मेरी बात? तो ये कहानी चेंज हुई है बेटा, इसलिए अब थोड़ा सा हमारे अपनी स्पीड बढ़ाने के लिए काफी सारे शॉर्टकट्स तुम देखना, विद इन वन मंथ आप ओरली आंसर बताना शुरू कर दोगे क्वेश्चन देख के, ओरली आंसर, ये आंसर होगा सर इसका। क्यों ऐसा करना ही पड़ेगा आपको, स्पीड बढ़ाना ही पड़ेगी हमारे को। अच्छा हमारे यहाँ ना बहुत ज्यादा सॉल्व करने को नहीं आते हैं क्वेश्चन ऐसे, लेकिन क्योंकि basics है ये, और basics तो बहुत अच्छे से करने ही पड़ेंगे। जिस मकान की नींव बहुत अच्छी होती है ना बेटा, उसको बाढ़ धूप कुछ भी बिगाड़ नहीं सकते। और आप एक्चुअरीज की शुरुआत कर रहे हैं, अगर आपने नींव ढंग से डाल ली तो बेटा मुझे जिंदगी भर thanks ही कहते आओगे। और ये बेस है हमारा, तो इसलिए हर चीज को बहुत डिटेल में करेंगे, तसल्ली से करेंगे। हमारे पास टाइम भी है। सबसे बड़ा एडवांटेज सितंबर में एग्जाम है, आज मंथ है अप्रैल का, तो बहुत सारा टाइम है। तो टाइम है तो डिटेल में समझते हैं चीजों को, क्योंकि इंटरव्यू भी तो फेस करना है उसके बाद। हम्म। ऐसे ही एग्जाम्पल नेक्स्ट देखिए बेटा, बीटा वन सिक्स क्या होगा बताओ बच्चों? हाँ हाँ राइट बेटा, गामा वन वन, गामा सिक्स। क्या कोर्स कर रहे हो आप आशीष? कौन सा सेमेस्टर है? वाह भाई वाह। तो फिर लेक्चर देखा मेरा, नहीं देखा रीमान इंटीग्रल? अरे भाई कर ले, ऑफलाइन पेपर है, पास भी नहीं होंगे इस बार। हैं? हाँ कर लेना। कॉलेज कौन सा है? ओहो <clears throat> अच्छा कॉलेज है।
फोर्थ सेमेस्टर है मेरे बेटा, तेरे पास एक साल है पूरा अभी, एक सवा साल, जान लगानी तेरे को थोड़ी सी, क्योंकि या तो ग्रेजुएशन के बाद ही अच्छी प्लेसमेंट मिल जाए, फिर हमें वेट करना पड़ता है मास्टर्स का। और ये एक्चुअल प्रोफेशन ना नेगेटिव उन लोगों ने किया है जिनको आधी अधूरी नॉलेज है। कहीं किसी पे भी नेगेटिव है, मुश्किल है, जॉब नहीं लगी मेरी। अरे घर बैठ के पेपर पास करेगा तो कहाँ से जॉब लगेगी? एक तो ना हम अपने आसपास एक ऑरा बना लेते हैं, हमारे दोस्त हमें सलाहकार होते हैं हमारे, और वो स्पेशल सलाहकार होते हैं, इनको कुछ नहीं पता होता है ऐसा। मेरी स्टूडेंट लॉकडाउन से पहले she pass ten papers, economics honours कर रही थी, रोहतक से अप डाउन करती थी वो। तो आई, ऐसी बात हो गई, मैडम मेरी प्लेसमेंट ही नहीं हुई, मैं तो डिप्रेशन हो गई, मैंने ओवर क्वालिफाइड हो गई हूँ, ऐसा कहने लग गई वो। भाई साहब तीसरे में बेटा तू आ सकती है अपने पापा के साथ लॉकडाउन के अंदर रोहतक से? बोला हाँ सर मैं आ जाऊंगी। आई, एक हफ्ते के अंदर उसके हाथ में जॉब थी। अच्छा बड़ी बात सुनो, एक जॉब लग गई, उसने thank you thank you कह दिया, आज तक दोबारा फोन नहीं आया उसका। अब वो बच्चे ना कंफ्यूज रहते हैं, राइट चैनल नहीं पता। कल मैं एक दोस्त के साथ गया हुआ था पंजाबी बाग में, यहाँ से पंजाबी बाग सेंटर में चला गया, वो मिलने आया मुझसे, बोला यार एक नेक्स्ट शाहदरा में लड़का रहता है, चार पेपर क्लियर किया, उसकी जॉब नहीं लगी। मैं कहा कल भेज, अगर हफ्ते में ना लगी तो मुझे बताइए। मैं कहाँ क्या क्या करता है, कैसे करता है? बोला यार वो खुद करने की कोशिश कर रहा है, उसने पेपर पास कर लिए, उसने मेरी बात करी, पता है कौन से पेपर पास किए उसने? C B one, C B two, C B three, ये वाले पेपर। अरे इनको पास करने से थोड़ी नौकरी लगेगी। इकोनॉमिक्स अकाउंट्स के पेपर, मेन पेपर पास करने पड़ेंगे, C S one, C S two, C M one, C M two. तो ये गाइडेंस की कमी है बहुत ज़्यादा। हेलो साहिल, हेलो,
सर ये मेरी पहली क्लास
कोई बात नहीं, you are welcome to the world of actuaries. Sahil क्या करते हो आप?
सर मैं अभी बीबीए की फर्स्ट सेमेस्टर में हूँ।
महाराजा अग्रसेन कॉलेज, जिम्स। अच्छा, तो मैथ्स वैथ्स पढ़ते थे नहीं पढ़ते थे साहिल? ही अरे ये अच्छा, ये वही वाले बच्चे जिन्होंने बोर्ड के एग्जाम नहीं दिए।
इसमें थोड़ा
ये वो कौम है जिसने बोर्ड के एग्जाम नहीं दिए हैं, द मोस्ट लकीएस्ट <laughs> है साहिल? <laughs> रिलैक्स यार, हमारी क्लास हंसी खुशी से चलती है, पॉजिटिव माहौल रहता है बहुत ज्यादा। बात करेंगे तो बात बनेगी ना साहिल, नहीं बेटा?
यस सर।
हम्म, तो हमने जो लास्ट क्लास में नहीं किया कोई बात नहीं, आज से खाता खोलते हैं। कल का पढ़ लिया है, अच्छी बात है।
हाँ ये देखो ना कितना अच्छा सपोर्ट मिल गया, अब हर चीज़ हर क्लास का वीडियो डल जाए तो आपको पीछे देखा है, रिवाइज करा है। आज हम वो चीज़ बता रहे हैं जो कोर्स का पार्ट नहीं है, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे कोर्स के लिए। क्या है प्रोबेबिलिटी? आपने प्रोबेबिलिटी टेंथ में पढ़ी, ट्वेल्थ में, इलेवेंथ में कहीं ना कहीं पढ़ी होगी कि नहीं पढ़ी? लेकिन मैं 99% श्योर हूं कि आपको नहीं आती, क्योंकि ज़्यादातर हमें टीचर्स क्रैम कराते हैं चीज़ों को, रटा देते हैं चीज़ों को। जिस चीज़ की हमें जरूरत पड़ेगी वो आज आपको बहुत अच्छे समझ में आएगी और ज़िंदगी भर आप भूलेंगे नहीं। और कभी भी आप टीचर वैसे ना बने तो अच्छा है, तो टीचर बनना बड़ा बेकार काम है यार। वही बनते हैं टीचर हमारे देश में जब कहीं नौकरी नहीं लगती जिनकी, ऐसा ही है ना। एक्सीडेंटली टीचर बनते हैं मोहल्ले में सब दीदी भैया। हाँ भाई साहिल, ठीक कह रहा हूँ गलत कह रहा हूँ?
Yes sir.
हाँ नहीं मेरी लग गई थी पर मैं छोड़ के आया। चलिए देखिए बेटा, आज बहुत अच्छी क्लास जाने वाली है ये वाली क्लास, आपको बहुत मजा आएगा चीज़ों को समझने में, बिल्कुल प्रैक्टिकली समझिएगा। क्लास का जो लास्ट वाला पार्ट है वो वो पूरे एक्चुअरीज की जान है वो, ठीक है। तो शुरुआत तो मैं कर रहा हूं, पर लास्ट वाला पार्ट इज एक्चुअरीज की पूरी जान है वो। लेकिन ये प्रोबेबिलिटी के क्वेश्चंस हमारे कोर्स में आते नहीं हैं, पहले ही बता रहा हूं ये मैं आपको, वो नॉलेज इंपॉर्टेंट है। So basics of probability is the topic. Basics of probability. तो basics of probability में मैं क्या बता रहा हूं पहले ध्यान से सुनिए। आ, ये बहुत बेसिक चीजें आपको सबको पता है बेटा। पहला, probability of a sample space क्या होता है बताओ? अरे वन होता है ना, इसको बोलते हैं सर्टेनिटी। क्या बोलते हैं? हम्म, जो जो इवेंट सर्टेन होता है, जैसे कि सर्टेन क्या है, जो सैंपल स्पेस है वही इवेंट है ना, जो सैंपल स्पेस है वही क्या है। डाइस के छह तरफ छह बना हुआ है, सिक्स बना हुआ है, तो सिक्स आने की प्रोबेबिलिटी क्या हो गई? वन। सर्टेनिटी होगी ना। कॉइन के दोनों तरफ हेड है तो हेड आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी? वन, सर्टेनिटी। एक बच्चा रेस में दौड़ रहा है, जीतने की प्रोबेबिलिटी वन, सर्टेनिटी। समझ में आया बेटा? दूसरा, null set, what is the probability of null set? Zero. इसको बोलते हैं बेटा इंपॉसिबिलिटी। इंपॉसिबिलिटी का मतलब क्या होता है, हमारे एक्चुअरीज वर्ल्ड में भी सिखाऊंगा आपको। एक बात बता बेटा, tossing a coin, what is the probability of getting two heads? Zero. एक कॉइन टॉस करूंगा दो हेड थोड़ी आएंगे। Rolling a dice, what is the probability getting seven? Impossible. क्या मेरे बच्चे दिव्या मेरी क्लास में 2.5 स्टूडेंट आ सकते हैं? इम्पॉसिबल है ना बेटा। क्या किसी की 1.3 डेथ हो सकती है?
नहीं हो सकते ना। तो ये कैसा इवेंट है ये? इम्पॉसिबल। अरे आया समझ में? हम एक्चुअली डेथ सर्वाइवल की बात करते रहेंगे हमेशा, हमारा काम है ये डिस्कस करना, ठीक है। इम्पॉसिबल इवेंट, और ये तो सबको पता है मेरे बच्चों की प्रोबेबिलिटी किसी भी इवेंट की अगर होगी तो वो किसके बीच में होगी हमेशा? यस बेटा, ये बात सबको पता है। अगर कोई सेट ए कंटेन करता है बी में, तो ये बात हमें पता है कि नहीं कि प्रोबेबिलिटी ऑफ ए छोटी या बराबर होगी प्रोबेबिलिटी ऑफ। अब इधर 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 नोट, इधर ध्यान से जाना नहीं कहीं पे भी। क्या आपने ये पढ़ा है ए इंटरसेक्शन बी को क्या बोलते हैं हम लोग? एंड बी, है ना? एंड का मतलब होता है बोथ। क्या होता है बेटा? जो दोनों में होगा, राइट? अब, अब दोबारा सुनो, हमारे मैथ्स में एंड और बट का एक ही मतलब होता है और वो इंटरसेक्शन। हमारे मैथ्स में and and but have the same meaning. अगर मैं बोलूं ए बट बी मतलब ए इंटरसेक्शन बी, मैं बोलूं ए एंड बी मतलब ए इंटरसेक्शन। सो mathematics में but and and have the same meaning. अरे ठीक है भाई, ओके। ए यूनियन क्या होगा बेटा? ए यूनियन बी मतलब और बी बेटा, और का मतलब एटलीस्ट वन होता है कि नहीं बताओ? कम से कम जो किसी एक में होगा वो यूनियन में होगा कि नहीं? और ए कॉम्प्लीमेंट का मतलब जो ए नहीं है बेटा, ऐसे बी कॉम्प्लीमेंट मतलब, अरे है ना, ये बात पता है कि नहीं? हम्म, अब मैं कुछ बताना चाह रहा हूं, लिख लिया ये सब? लिख लो पहले। देखो मैं यहां क्या बताना चाहता था इससे आपको, मैं बताना चाहता था A difference B, A difference B, इसको ऐसे भी लिखते हैं ए अदर देन बी ऐसे, या ऐसे भी लिखते हैं A but not B, A है पर बी नहीं है। अरे यही मतलब हो ना, ए में से बी को निकाल दो। तो मेरे बेटा बट का मतलब क्या बताया मैंने अभी बताओ? एंड, एंड का मतलब क्या बताया? हाँ, और बोथ का मतलब क्या बताया? इंटरसेक्शन, ठीक है। और नॉट बी का मतलब क्या मैं ए डिफरेंस बी को ए इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट लिख सकता हूं ना बेटा? मैं फोटो में बताऊंगा, फोटो में लिख के एक बार थोड़ा सा आइडिया देना चाहता हूं यहाँ।
This is A, this is B, this is A, this is B. तो दोनों तरीके से देखें फोटो को आप। ए में से बी को निकाल दो तो क्या ये हिस्सा बचेगा सिर्फ? बेटा म्यूट कर लेना, हाँ यही बचेगा बच्चों। अब ए इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट, क्या ये पूरा का पूरा बी कॉम्प्लीमेंट है? अरे बोलो मेरे बेटा, दिस इज बी कॉम्प्लीमेंट ना पूरा। इसका इंटरसेक्शन किससे हो रहा है? क्या ये पूरा ए है? तो कौन से वाले में डबल क्रॉस हुआ एरिया में? अरे इसी पोर्शन में हुआ ना बेटा, दे बोथ आर सेम ना बेटा। अरे है एक ही बात है इसका मतलब। हम्म, तो अब हमसे ये तो ठीक है, चलो बता दिया सर आपने, प्रोबेबिलिटी मांग रहा है ए डिफरेंस बी की, तो बहुत सिंपल सा लॉजिक है, ए में से क्या माइनस कर दूं, ए की प्रोबेबिलिटी में से क्या माइनस कर दूं? अरे इंटरसेक्शन की प्रोबेबिलिटी है ना बेटा, ए में से माइनस कर दो क्या सर, इंटरसेक्शन तो डिफरेंस की प्रोबेबिलिटी आ जाएगी कि नहीं आ जाएगी? अरे जब मैं अपने बच्चों को करा रहा हूँ ये चीज, सबको तो कराएंगे ही कराएंगे, ट्रस्ट ही इतना है इस पे। आ जाओ भाई बोर्ड पे सब लोग, मनीष सर का मैजिक बॉक्स देखो आज, magic box by Manish Malik, भाई पेटेंटेड है मेरा। आ जाओ देखो क्या है ये मैजिक बॉक्स, जिसके लिए आप जद्दोजहद करते थे ग्यारहवीं बारहवीं में, फॉर्मूले वॉर्मूले लगा लगा के खेलते थे, वो सब नहीं करना होता। पहला मैजिक बॉक्स देखो क्या कहता है आपको। आपको प्रोबेबिलिटी दे दी, मान लो कुछ भी, ए की दे दी से आपको, या बी कॉम्प्लीमेंट की दे दी, या फिर ए इंटरसेक्शन बी की दे दी, इंटरसेक्शन बी, और आपसे प्रोबेबिलिटी मांग लेगा, पता है क्या क्या, कुछ भी जो उसका मन करेगा, मुझे ये भी बताओ, मुझे ये भी बताओ, मुझे यूनियन भी बताओ ऐसे वाले का। अरे समझ रहे हो मेरी बात, कुछ भी मांगेगा आपसे वो, फॉर्मूलों के ट्रैप में फंसना नहीं है। कैसे करना है ध्यान से देखो आप, और ये अपने जूनियर स्टूडेंट्स को भी हेल्प करने के लिए बताना जरूर। मैजिक बॉक्स क्या कहता है, ये रहा जी बॉक्स हमारा।
ये है मैजिक बॉक्स का कमाल, ये ए है तो ये प्रोबेबिलिटी ऑफ ए है यहाँ, ये ए कॉम्प्लीमेंट है। कलर चेंज करना चाहिए मुझे, नहीं तो फंस जाओगे आप लोग सारे, बहुत सारे कलर यूज करने पड़ेंगे यहाँ पर। ए कॉम्प्लीमेंट है तो ये प्रोबेबिलिटी ऑफ ए कॉम्प्लीमेंट है, और दोनों का सम वन आएगा ना। अरे ठीक भाई, ये बी है तो ये प्रोबेबिलिटी ऑफ बी है। अच्छा जी, यहाँ पर बी कॉम्प्लीमेंट है तो ये प्रोबेबिलिटी ऑफ बी कॉम्प्लीमेंट है, इन दोनों का सम भी क्या आएगा, वन। आ जाओ, ये ए इंटरसेक्शन बी होगा कि नहीं होगा बताओ। तो यहाँ प्रोबेबिलिटी बताएंगे तो ए इंटरसेक्शन बी की, यहाँ किसकी प्रोबेबिलिटी आएगी, A complement intersection B, right. यहाँ किसकी प्रोबेबिलिटी आएगी, ए इंटरसेक्शन, यहाँ किसकी प्रोबेबिलिटी आएगी, A complement intersection B complement, right. अब समझो, इधर समझो बच्चों, this plus this is equal to this, this plus this is equal to this. अरे ठीक है, this plus this is equal to this, this plus this is equal to this, ये सब बराबर होगा ऐसे घूम फिर के। अब जैसे मान लो सर ने दे दिया प्रोबेबिलिटी ऑफ ए दे दिया मान लो से पॉइंट फाइव, प्रोबेबिलिटी ऑफ ये भी दे दिया मान लो पॉइंट टू दे दिया कहीं पे, ये भी दे दिया मान लो पॉइंट सिक्स से, ऐसे ही बोल रहा हूं। क्या बाकी खाने भर जाएंगे अपने आप? अरे मुझे कोई फॉर्मूला लगाने की जरूरत ही नहीं है, आप भरो ना फॉर्मूला, देखो कैसे भरेगा नहीं। ये सम करो पॉइंट सिक्स कैसे आएगा यहां जब पॉइंट फोर होगा, सम करो पॉइंट फाइव कैसे बनेगा जब यहां क्या होगा? अरे आ रहा बात समझ में? अगर ये पॉइंट फाइव है तो ये भी क्या होगा, तो सम करो क्या आएगा यहां पर? अच्छा इन दोनों का सम क्या होगा यहां पर? सारा मैच कर गया अपने आप। अरे है ना मस्त मैजिक बॉक्स। अच्छा कुछ भी निकालो यार, अब इससे जब इंटरसेक्शन आ गया तो यूनियन भी आ जाएगा। अरे बोलो भाई, क्योंकि यूनियन का फॉर्मूला तो अपने को पता ही होता है सब बच्चों को। ए यूनियन बी क्या होगा ऐसे, probability of A plus B minus A intersection B, ऐसे इंटरसेक्शन ही तो चाहिएगा आपको। मजा आया कि नहीं आया पहले बताओ। <laughs> तो हाँ, इसको संभाल के रखो। ये ज्यादातर टेंथ क्लास के बच्चे बेचारे बोर्ड्स के एग्जाम दे रहे होंगे, ट्वेल्थ इलेवेंथ के, ऐसे क्वेश्चंस एक दो जरूर आते हैं और वो फॉर्मूला में उलझे रहते हैं। आपको कोई एक दो तीन पॉलिटी दे रखी होगी, आपसे कुछ भी पूछेगा सब बता सकते हो आप यहाँ से। आपको फॉर्मूले मिल गए नहीं। क्या प्रोबेबिलिटी ऑफ बी किसके बराबर हो सकता है, A intersection B plus A complement intersection B के, राइट ना। प्रोबेबिलिटी ऑफ ए इसके बराबर होगा, ए कॉम्प्लीमेंट इसके, ऐसे फॉर्मूले मिल गए आपको।
हो गया बेटा? ओके, तो this is one, uh, thing I have given to you. Next please. अब हम बात कर रहे हैं what do you mean by the word disjoint sets. इसको समझने के लिए कोई रॉकेट साइंस नहीं लगानी है, बहुत आसान है। तुमसे ही पूछता हूं, डिसजॉइंट सेट्स कैसे मिलते हैं? आपने कॉइन टॉस किया, ज्यादातर लोग ये एग्जांपल लेते हैं, कॉइन टॉस, डाइस रोल, यही लेते हैं कि नहीं लेते? हम अपने एक्चुअरीज में शपथ लेते हैं कि ये एग्जाम्पल का इस्तेमाल नहीं करेंगे। पहले तो ये शपथ लेनी पड़ेगी, क्योंकि ये ही एग्जाम्पल बारहवीं से सुनते आ रहे हैं। क्या इसके अलावा नहीं होता क्या प्रोबेबिलिटी में कुछ होता होगा ना भाई? हाँ, तो हम ये अपने एक्चुअरीज में ये सब एग्जाम्पल इस्तेमाल नहीं करेंगे, रियल लाइफ एग्जाम्पल यूज करेंगे सारे। पर फिलहाल डिसजॉइंट बहुत बच्चों के लेवल पे। अगर तुम्हारे टॉस पे हेड आया तो क्या नहीं आया? तो हेड आया और टेल डिसजॉइंट सेट्स है ना ये। अरे क्या दोनों एक साथ अकर कर सकते हैं? दोनों एक साथ कभी भी अकर। अगर तुम्हारी डाइस पे छह आया तो क्या नहीं आया? क्या ये सब एक साथ अकर कर सकते हैं? तो कैसे सेट्स हैं ये? तो उनका इंटरसेक्शन में कुछ भी कॉमन नहीं है, ये कहना चाहता हूं। अरे ठीक है, हम्म, तो बहुत इजी था इसको समझना, कोई सेट वेट एग्जाम्पल लेने की जरूरत ही नहीं थी मेरे बच्चों। ए और बी ये दो सेट्स हैं, दोनों का इंटरसेक्शन फाई है। क्या है इंटरसेक्शन बेटा? फाई मतलब खाली, कुछ नहीं है कॉमन। और हो कैसे सकता है, तुम ही तो बताओ, अभी तो एग्जाम्पल दिया। So what is probability of their intersection मेरे बेटा? Yes, probability of null set क्या हो गया बेटा? हाँ। तो अगर कोई दो सेट्स डिसजॉइंट हैं तो प्रोबेबिलिटी ऑफ देयर इंटरसेक्शन तो जीरो होगा ही होगा बेटा। पर यहां से काम की इंफॉर्मेशन निकालते हैं। काम की इंफॉर्मेशन क्या है? If, if A and B are two disjoint sets, then what is the probability of their union? पहले यूनियन का फॉर्मूला बताओ क्या होता है। तो क्या आंसर, ये तो क्या है हमारा बेटा? So probability of their union is equal to the sum of probabilities. अरे दसो भाई, probability of their union is equal to sum. तो काम की बात क्या याद रखनी है, ये सब नहीं रखना जो मैं बोलूं, बस ये बात।
अगर कोई भी दो सेट्स डिसजॉइंट हैं तो probability of their union is equal to what? Sum of their probabilities. Very simple, right? क्योंकि इंटरसेक्शन की प्रोबेबिलिटी तो क्या हो जाएगी बेटा? जीरो। हमारे एक्चुअरीज में डिसजॉइंट सेट्स होते ही नहीं। क्यों नहीं होते हमारे एक्चुअरीज में? क्योंकि हम एक, एक फाइल के अंदर, एक पोर्टफोलियो में एक जैसे लोगों को बिठाते हैं। एक पोर्टफोलियो में किसको बताते हैं? जैसे यहां पर कार के क्लेम्स हैं तो इस पोर्टफोलियो में कार ही होगा, हेल्थ वाला नहीं होगा इसमें। इस पोर्टफोलियो में हेल्थ वाले हैं तो हेल्थ वाले ही होंगे ना सारे। अरे समझ रहे हो? हाँ, ये इसमें सारे वो हैं जिन्होंने फ्रॉड किया था, ये पोर्टफोलियो वो है फ्रॉड एंड लॉसेज जो थे, तो उसमें मिक्स नहीं करते। अरे समझे कि नहीं? एक पोर्टफोलियो में, एक पोर्टफोलियो में कैसे लोग होते हैं? एक जैसे लोग। इससे मॉडलिंग करना आसान हो जाता है बेटा, चीजों को कैलकुलेट करना आसान हो जाता है। अगर आप मिक्स कर देंगे ना पोर्टफोलियोज को तो वो तो कोई भी नहीं सॉल्व कर सकता उसको। अरे ठीक है कि नहीं? हम्म, हम्म। तो लिख लिया ये बात। ये ना हम कॉमनली अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में यूज करते हैं सब। जैसे विशाल, तुम ना किसी दोस्त को मैसेज टाइप कर रहे हो, तुम्हारी कॉमनली आदत है ऐसे एक मैसेज की पर्टिकुलर लैंग्वेज लिखने की, करते हो कि नहीं करते हो? तो तुम पहला वर्ड लिखोगे, दूसरा अपने आप आता ना सामने, तुम्हें क्लिक करना पड़ता है, फिर तीसरा अपने आप आता है कि नहीं आता? ग्रुपिंग, एक जैसे जो वर्ड तुम यूज करते हो उनको वो एक, पता क्या करता है आपका सॉफ्टवेयर? आपका सॉफ्टवेयर उनको एक साथ रख देता है हमेशा। जब भी इनमें से कोई यूज करोगे वो सामने आ जाएगा, और जो अलग होगा वो अलग ही पड़ा रहेगा ना। और कोई नया वर्ड आ गया, कभी पहली बार टाइप करो, तुम्हें पूरा टाइप करना पड़ता है विशाल। अरे करना पड़ता है नहीं, लेकिन उसको तीन चार बार टाइप करोगे तो वही मेमोरी में आता है। तो हम एक जैसे वर्ड्स को एक ग्रुप में रखते हैं। इसको अगर मैं साइंटिफिक लैंग्वेज अपनी एक्चुअली की बोलूं, बास्केट एनालिसिस बोलते हैं इसको। क्या बोलते हैं? बास्केट एनालिसिस। आप शॉपिंग करने जाते हैं, बास्केट एनालिसिस, ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं, आप हमेशा ये प्रोडक्ट तो लेते थे साथ में, तो वो अपने आप आपको पॉपअप दिखाई देगा बार बार, अरे ये भी ले ले भाई, समझे कि नहीं? तो मतलब so much of research is going on on human pattern tendency, आप कैसे शॉपिंग करते हैं, कैसे एक्सपेंडिचर करते हैं, इतना रिसर्च चल रही है उस चीज पे। देखो, तो आप ये मत सोचिए आने वाले टाइम में क्या चेंजेस आएगा। आपका फोन, आपका स्ट्रेस लेवल, आप किस चीजों की तरफ जा रहे हैं, ये सारी चीजें गवर्नमेंट के पास ऐसे पहुंचेंगी, ऐसे। आपके बच्चे का, जैसे पेरेंट्स क्या करेंगे, बच्चों को फोन देते हैं, लैपटॉप देते हैं, उस पे बच्चे का स्ट्रेस लेवल एकदम दिखाई देगा, कितनी बार वो दिन में आ रहा है स्क्रीन पे, उसका रेटिना स्कैन होगा हर बार, और उस रेटिना कितनी बार फ्लिक कर रहा है अपनी आंखों को, कितनी बार टायर्ड फील कर रहा है, सब बताएगा वो पूरा ग्राफ कि आपका बच्चा डिप्रेशन में जा रहा है, आपका बच्चा एनर्जेटिक है, सब बताएगा ही आने वाले टाइम में। देख के तो बता <laughs> देख के हमारे देश में डिप्रेशन कोई वर्ड मानता ही नहीं, मैं डिप्रेशन में हूं, मानता है कोई?
So this so much is going on and this is all we statisticians do. This is all what we do guys. और हम इसको करके दिखाएंगे आपको कि हाँ रे हो रहा है सर ये तो बिल्कुल सब कुछ। तो इतना इंटरेस्टिंग, इतना मजा आता है इसमें। नेक्स्ट, हाँ जी,
To predict the future losses. ऐसे ही बीटा का मतलब क्या होगा?
सिमुलेशन, सिमुलेशन समझाऊं वर्ड? आजा फिर, मेरे को तो बातें करने का शौक ही है। <laughs> सिमुलेशन, अब तूने पूछा है मेरी बेटी तो मेरे से रुका जाएगा नहीं। ये क्या होता है मैं बताता हूं। तूने कभी ऐसा देखा है कि, अम, गोल्फ तो बहुत बड़े मैदान में खेला जाता है, लेकिन एक गोल्फ इस दस बाय दस के कमरे में भी खेला जा सकता है। कैसे? एक कर्टन लगा दो सामने, उस कर्टन पे बॉल मारोगे टक, ऐसा लगेगा जैसे फील्ड में जा रही है। या फिर तुमने देखा होगा तुम टीवी के सामने ऐसे वेव करते हो, टेबल टेनिस खेल लेते हो टीवी पे। अरे खेलते नहीं हो, फोन पे क्रिकेट खेल लिया, शॉट इधर मार दिया तो चली गई। अरे करते हो ना ये सब चीजें। वो क्रिकेट थोड़ी है, सिमुलेशन तो है उसका, उस जैसा है वो नहीं है। वो गोल्फ नहीं है, गोल्फ का सिमुलेशन है, है कि नहीं बताइए? हाँ, तो सिमुलेशन का पहले मतलब समझ में आया। अब एक बात बता मेरी बिटिया, मैं बाढ़ आने का इंतजार करूं कि कितना लॉस होगा फिर कैलकुलेट करूं, या पहले से ही एक छोटा सा मॉडल बना लूं, सिमुलेशन कर लूं उसकी? पहले से ही मॉडल से सिमुलेशन करूंगा ना, एक माहौल बनाऊंगा, बाढ़ लाऊंगा, इतनी तेजी से पानी फेंकूंगा तो कितना नुकसान हो सकता है, सब पहले से कैलकुलेट करूंगा ना बेटा। और जो भी मैं चीज कैलकुलेट करूंगा उसको सबसे छोटे स्केल में रखूंगा। वो सबसे छोटा स्केल क्या होगा? जीरो से वन। अरे है कि नहीं? जैसे जितनी बड़ी चीज होगी उसको उतने बड़े स्केल में ले जाएंगे हम। अरे ऐसा ही होता है मेरे बच्चों, हम पहले से
ना हो सकता है तो एक प्रोबेबिलिटी।
चांस नहीं रहे, हम एक्चुअली है, हम खेलते हैं नंबरों से। हमारे एरर में भी हम सीए नहीं है। अगर कैलकुलेशन में सीए की एरर, अगर सीए की कैलकुलेशन में एरर निकालने पे आ जाए तो लाखों करोड़ों की आएगी। हमारी, हमारी फोरकास्टिंग इतनी सटीक होती है मेरी बिटिया कि उसमें एरर भी कम से कम होती है, कम से कम एरर। हम एरर पे भी काम करते हैं भाई। जितने भी आप पूरे वर्ल्ड में जियोलॉजिस्ट हैं, एक्चुअरीज होते हैं, कैसीनो में गेम डिजाइन करते हैं एक्चुअरीज। यार जब ये बता देते हैं कि तुम कब तक जियोगे और तुम्हें कितनी पेंशन मिलनी चाहिए और कितना पैसा मिलना चाहिए, सारी कैलकुलेशन तो तुम्हें हाथ में पकड़ा देते हैं वो। अरे तुम्हारे फ्यूचर की फोरकास्टिंग करते हैं भाई, वो पंडित जी नहीं हाथ देख के बताएंगे आपका भविष्य बहुत अच्छा है।
We calculate on the facts, on the data. हम डेटा पे काम करते हैं मेरे बच्चे। आपको पता है अभी कोरोना के टाइम पे गवर्नमेंट कहती थी इस रेट से कोरोना फैल रहा है, वो लैम्डा था, वो लैम्डा रेट किससे फैल रहा है, ये गवर्नमेंट का काम है कैलकुलेट करना, और ये स्टैटिस्टिशियन बैठ के कैलकुलेट कर रहे थे इस चीज को। Women and health, women and child health department calculate करता है इसको, स्टैटिस्टिक डिपार्टमेंट है हमारी गवर्नमेंट का, जो ये वैल्यूज कैलकुलेट करता है कि किस चीज से कैसा इंपैक्ट आएगा, कितनी पॉपुलेशन पे आएगा, क्या मोर्टेलिटी रेट होगा, डेथ रेट क्या आएगा इससे। ये सब कैलकुलेशन डेटा सब पहले से ही कैलकुलेट करके रख लेते हैं गवर्नमेंट एजेंसीज, और उसके बेसिस पे काम करते हैं बेटा, ऐसे हवा में काम नहीं होता कुछ भी वहां पर। तो ये सब हम तैयार करके देते हैं उनको। ठीक है, समझ रहे हो मेरी बातों को? ये अभी बातें हैं, जब तुम एक्चुअली कैलकुलेट करोगे तब तुम्हें समझ में आएगा। खैर, word simulation is clear to everyone. Simulation मतलब रियल नहीं है, रियल जैसा है, है ना? आओ, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड कंडीशनल प्रोबेबिलिटी, आज की क्लास की जान, कंडीशनल प्रोबेबिलिटी मेरी बिटिया। कुछ बातें कुछ बच्चों को नहीं भी समझ में आ रही, कोई बात नहीं, समय आने पे आ जाएगी समझ में। क्योंकि बेटा हमारे एक्चुअली इसके सबसे बड़ा एडवांटेज या डिसएडवांटेज यही है कि हमारे क्लास में ग्रेजुएट बच्चा भी होता है, फर्स्ट ईयर वाला भी होता है। तो ग्रेजुएट बच्चा कोई स्मार्ट क्वेश्चन पूछता है तो उसका एडवांटेज फर्स्ट ईयर वालों को मिलता है। तो ये एडवांटेज भी है एक तरह से बहुत सारा। क्या ये फॉर्मूला सबने पढ़ा हुआ है अपनी बारहवीं क्लास में कि नहीं, पहले बताइए।
Yes, sir.
क्या है इसका मतलब? इसका मतलब है हम क्या निकाल रहे हैं, probability of A given that, given that, बेटा म्यूट कर लो please, B has already occur. अरे ऐसे ही बोलते थे बेटा,
Yes, sir.
कोई भी मुझे बता सकता है क्या मतलब होता है कंडीशनल प्रोबेबिलिटी का?
Sir, condition.
माता रानी देख रही है, ऊपर से बम फोड़ेगी तेरे पे।
एक पर्टिकुलर इवेंट ऑलरेडी हो चुका है, क्या ए के बाद होगा?
ये ज्ञान ना अपने पास ही रखो, कुछ और बताओ, अंग्रेजी मैंने भी ये लिखा हुआ है।
Sir, for example, अगर क्लास में एक टीचर है, उन्होंने मतलब हमारा पास में पता है कि हमारा फोर्टी मार्क्स हमारे पास है, बट उन्होंने बोला हुआ है कि जो बच्चे नाइन्टी प्लस मार्क्स लेके आएंगे मैं उन्हें चॉकलेट दूंगी।
हम्म, तो फोर्टी मार्क्स, अच्छा चल यू आर क्लोज बट कुछ गलती है, हाँ और बोलो।
तो जो नाइन्टी प्लस होंगे तो उन्होंने मतलब फोर्टी फोर उन्होंने एक शुड बी कि 90 वाले।
हाँ You are very close मेरी बेटी, you are very close, you are trying your effort best. और दसो जी कोई और? चलो, कोई मुझे पता है किसी को भी, बहुत सारे बच्चों को पढ़ रखा होगा मेरे से तो मैं कह नहीं सकता, नहीं तो नहीं पता होगा, टीचर को भी नहीं पता होता ज़्यादातर ये। तो आज समझिए, ये बात हम तीन तरीके से बताएंगे, एक एज ए लेमन, एक एज ए स्टैटिस्टिशियन, एक एज एन एक्चुअरी। तीनों इस बात को कैसे देखते हैं, ठीक है। और ये जान है हमारे पूरे कोर्स की, क्यों है ये तुम्हें अभी पता चलने वाला है दो मिनट में। आइए सबसे पहले, पहले तो फॉर्मूले को मैथमेटिकली या फोटो से सॉल्व करते हैं। वर्षा जी रेडी हैं आप सॉल्व करने के लिए? आ जाओ वर्षा। ये है ए और ये है बी और ये है ए इंटरसेक्शन बी। जाने क्यों लोग, बताओ जी, क्या ये पूरा येलो वाला बी है ना ये पूरा, और आपका ओरिजिनल सैंपल स्पेस था ये रहा एस। बताओ ए इंटरसेक्शन बी एस में से आ रहा है कि बी में से आ रहा है? आपका सैंपल स्पेस क्या दिया था जब क्वेश्चन स्टार्ट हुआ था? एस। लेकिन जो भी प्रोबेबिलिटी आ रही है वो किसमें से आ रही है? It is the new sample space. अरे है कि नहीं? It is the new sample space. तो कहने का मतलब फोटो में कलर लगाते ही समझ में आ रहा है क्या कह रहा है ये, कि सैंपल स्पेस को रीडिफाइन किया जा रहा है। सैंपल स्पेस को क्या किया जा रहा है? या रिड्यूस कर दिया, क्या कर दिया? छोटा कर दिया। इतना बड़ा सैंपल स्पेस था उसको छोटा कर दिया कि नहीं बताओ? तो जब जब धरती पर कंडीशनल प्रोबेबिलिटी की चर्चा होगी तो तुम्हारे मन में पहली बात आएगी कि sir sample space is reduced, sample space is, तो जब जब सैंपल स्पेस रिड्यूस होगा कंडीशन प्रोबेबिलिटी लगेगी। अरे पक्की होगी बात, उदाहरण दूंगा रुक जाओ। तो ये एक लेमन को समझाया मैंने, फोटो में भी बताया, देखो आप खुद ही देख लो। आपकी जो भी प्रोबेबिलिटीज आ रही हैं वो बी में से ही आ रही हैं, एस में से नहीं आ रही हैं। तो सैंपल स्पेस रिड्यूस हो गया कि नहीं हो गया? हम्म। अब पहला एग्जाम्पल मेरा, पहला एग्जाम्पल, रुको एक मिनट, अब उतारना मत। कंडीशनल प्रोबेबिलिटी तब तब लगती है, एक सैंपल स्पेस रिड्यूस करेगा, ये तो मैंने सिखा दिया तुम्हें, माइंड में बात डाल दी, अब इसको बात को तो पक्का कर लो इसको तो। या तो सैंपल स्पेस is not defined, या तो सैंपल स्पेस डिफाइंड ही नहीं है आपको, और सैंपल स्पेस डिफाइन है, दो सिचुएशन। आपने उसको डिफाइन किया, आपने उसको रीडिफाइन किया, तो इन सभी केसेस में क्या लगेगी? कंडीशनल प्रोबेबिलिटी लगेगी। जैसे उदाहरण, पहला उदाहरण मेरा किस पे दूं विशाल, कौन से वाले पे दूं बेटा, जिसमें डिफाइंड है सैंपल स्पेस, डिफाइंड नहीं है? ओके, जिसमें डिफाइंड नहीं है विशाल, ध्यान से सुनो विशाल, जिंदगी की हम कोई भी प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं, प्रैक्टिकल प्रॉब्लम, डाइस और कॉइन को छोड़ दो भाई, तो क्या लाइफ में हर चीज का सैंपल स्पेस डिफाइंड होगा? ऐसा जरूरी नहीं है। जैसे कि मैंने बोला, विशाल आया मेरे पास, विशाल कहाँ रहते हो बेटा? साकेत में। बोला सर मेरे को एक्चुअलीज करनी है, घर वाले कन्विंस नहीं हो रहे। मैं कहा भाई ठीक है भाई। बोला सर फिर भी घर वाले खर्चा वर्चा नहीं देंगे बाई चांस, मैं घर में तो रख लेंगे। बोला हाँ सर वो बाकी उसमें कोई दिक्कत नहीं, ग्रेजुएशन तो कर ही रहा हूँ मैं, फिर भी क्या खर्चा आ जाएगा? मैंने कहा यार बेटा देख, तेरे को अंदाजन पंद्रह हज़ार महीने कमाना पड़ेगा, तेरा आने जाने खर्चा, किताब का कुछ भी ऐसे करके पंद्रह हज़ार महीने कमाना पड़ेगा। बोला ठीक है सर, सर मुझे करना ही करना है सर एक्चुअली पेरेंट्स को एक्चुअली नॉलेज नहीं है बहुत ज़्यादा और लोगों को पता भी नहीं है, तो वो किसी से सलाह भी मांगते हैं तो उनको भी पता नहीं होता, तो सलाह भी कौन दे उनको। तो sometimes you have to try something new, right, league से हटके। तो ही वाज वेरी कन्विंस्ड। मैंने कहा ठीक है भाई, तो पंद्रह हजार महीने कमाने पड़ेंगे तेरे को, तो एक्चुअलीज कर ले। मेरा पहला क्वेश्चन आप सबसे, विशाल पंद्रह हजार रुपए कैसे कमाएगा, उसका सैंपल स्पेस बताओ। <laughs> तो विशाल कैसे कमाएगा? ट्यूशन पढ़ा के कमा सकता है मेरे बेटा, कॉल सेंटर में काम कर सकता है, चोरी कर सकता है, अरे बताओ प्रॉपर्टी बेच सकता है, अखबार अखबार न्यूज़पेपर डाल सकता है, कार भी क्लीन कर सकता है, तेरी सुपारी भी दे सकता है। यस मैडम। <laughs> मजाक कर रहा हूं। तो कितने तरीके हैं बताओ बेटा पंद्रह हजार महीने कमाने के? इनफाइनाइट। क्या सैंपल स्पेस डिफाइंड है? नहीं डिफाइंड है। तो जब नहीं डिफाइंड है तो प्रोबेबिलिटी कैसे निकालोगे? प्रोबेबिलिटी तभी आ सकती है जब सैंपल स्पेस को डिफाइन करोगे आप। अब इस सिचुएशन में सैंपल स्पेस डिफाइन नहीं था, तो मैंने कहा चल भाई तो किससे कमा ले, सबसे आसान तरीका ट्यूशन से कमाने का ही है भाई।
तो मैंने सैंपल स्पेस को डिफाइन कर दिया, किससे कमाएगा भाई वो? पहले मुझे एक बात बताओ, बहुत सारा सैंपल स्पेस था, उसको रिड्यूस करके मैं ट्यूशन पे ले आया ना सिर्फ। रिड्यूस वर्ड यूज हुआ कि नहीं हुआ? दूसरा, क्या सैंपल स्पेस जो डिफाइन नहीं था उसको डिफाइन भी कर दिया ना, डिफाइन वर्ड भी यूज हो गया। देखो, तो इसका मतलब what is the probability Vishal will earn 15,000 per month given that he takes tuition, given that what he does, he takes tuition से कमाएगा भाई। तो कंडीशनल प्रोबेबिलिटी का मतलब समझ में आया? अगर सैंपल स्पेस डिफाइंड नहीं है तो आप क्या करते हैं, उसको डिफाइन करते हैं, और डिफाइन करते हुए सैंपल स्पेस ऑटोमेटिकली क्या हो जाता है, रिड्यूस हो जाता है। अरे बताओ, गॉट इट?
Yes, sir.
इसी पे एक और एग्जांपल, विशाल बोला सर आजकल बिल्कुल मौसम सा चेंज हो रहा है, होली आ रही है, पढ़ने का मन सा नहीं कर रहा और पेपर भी आ रहे हैं कॉलेज के, तो मेरे पास होने पॉलिटी बता दो ना सर, अब इतना ही स्टैटिस्टिक्स और ये सब पढ़ाते हो तो। पूछ लिया भाई, पूछ सकता है, हक है विशाल को। मैं विशाल देखो, हम प्रोबेबिलिटी तभी बता सकते हैं जब सैंपल स्पेस डिफाइंड होगा, राइट है बेटा? तो तू ये बता पहले पेपर देगा नहीं देगा? <laughs> तो बोला सर पेपर देने आ जाऊंगा जबरदस्ती से करके, कोई नहीं वो दे दूंगा मैं। हो गया, सैंपल स्पेस डिफाइंड हो गया ना। अरे what is the probability Vishal will pass given that he appears for exam? अरे अपीयर तो करेगा, सैंपल स्पेस तो डिफाइन कर दिया कि नहीं कर दिया हमने? हम्म, तो कहने पहली बात, कंडीशन प्रोबेबिलिटी कब लगती है? जब सैंपल स्पेस को रिड्यूस करते हैं। लेकिन मेरे बच्चों, क्या जिंदगी में हर प्रॉब्लम का सैंपल स्पेस डिफाइंड होगा? नहीं होगा। तो आपको क्या करना पड़ेगा, उसको डिफाइन। तो जब जब धरती पर सैंपल स्पेस को डिफाइन किया जाएगा तब तब क्या लगेगा बेटा? Conditional probability. अरे खुश हो, समझ में आ गया? अब विशाल कौन से कॉलेज में मेरे बेटा? बीसीएस क्या मतलब full form? Oh, college of applied sciences में है। तो कॉलेज ऑफ अप्लाइड साइंसेज में एडमिशन लेने के लिए 90% मार्क्स चाहिए, 90% प्लस वालों का ही उसमें एडमिशन होता है, मान लो लेट। तो पहले बताओ मुझे विशाल, क्या मार्क्स का सैंपल स्पेस 0 से 100 के बीच में डिफाइंड होता है कि नहीं हमेशा? अरे मार्क्स का सैंपल स्पेस तो डिफाइंड है, या तो 0 आएंगे या 100, इसके बीच में ही आएंगे भाई, राइट? लेकिन अप्लाइड साइंसेज जो कॉलेज है उसने किन बच्चों को भर्ती करने का सोचा है? क्या सैंपल स्पेस रीडिफाइंड या रिड्यूस हुआ कि नहीं हुआ बताओ? <laughs> अगर रिड्यूस हो गया तो condition probability. What is the probability Vishal will get admission in applied sciences college given that if he scores more than 90%? अरे given that if he scores more than, अरे हो गया कंडीशनल। और सुनो, एक्चुअरीज कर रहे हो तुम लोग, बादशाह होने चाहिए स्टैटिस्टिक्स में, गिवन के चक्कर में मत फंस जाना, ये गिवन ट्रैप है। अब मेरे जैसे टीचर मिल गया तो ट्रैप ही है ये, क्योंकि मैं तो गिवन वर्ड लगाऊँगा ही नहीं और तुम्हें पहचान में आएगा नहीं। तो क्या वर्ड पकड़ो, गिवन वर्ड पे भरोसा मत करना, भरोसा करना सैंपल स्पेस इज रिड्यूस्ड। अरे ठीक, एक बात बताओ, मार्क्स, मार्क्स का सैंपल स्पेस है 0 से 100, पास कितने पे होते हैं साहिल? अ, पा, बेटा मार्क्स का सैंपल स्पेस है साहिल 0 से 100, पास कितने परसेंटेज पे होते हैं? Yes. What is the probability Sahil will pass given that if he scores more than 40%? अरे पास होने का सैंपल स्पेस रिड्यूस हो गया ना, मार्क्स का सैंपल स्पेस था 0 से 100 और पास होने का क्या है? क्या, क्या सैंपल स्पेस रिड्यूस हुआ?
Yes sir.
गल समझ में आ रही है मेरी कि नहीं आ रही सबको? रितिका आ रही है बेटा? हाँ बेटा बिल्कुल, मैं तो बहुत सारे एग्जाम्पल दूँगा। रितिका मैं ये कहना चाह रहा था बेटा कि जब जब सैंपल स्पेस को रिड्यूस करते हैं कंडीशनल प्रोबेबिलिटी लगती है, राइट है बेटा रितिका?
Yes sir.
तो जैसे मार्क्स का सैंपल स्पेस बोल रहा हूँ मैं, मार्क्स कितना होता है 0 से 100, यही होता है सैंपल स्पेस। अरे तू छोड़ यार, टेंशन ही मत ले, मार्क्स नहीं समझ में आया तो कोई और देता हूँ, वैसे समझ में आया नहीं आया इतना? हाँ तो पास कितने पे होते हैं? 40% पे ना बेटा।
Yes sir.
तो बता पास का सैंपल स्पेस क्या हो गया? 40 से 100 के बीच में हो गया ना। अगर तुम्हारे मार्क्स 40 से ज्यादा आएँगे तो तुम पास हो गए, राइट?
Yes sir.
तो सैंपल स्पेस रिड्यूस हुआ ना बेटा। अरे छोड़ना मेरी बिटिया, तू सांप सीढ़ी खेलती है। अरे बता ना, घर कब खुलता है?
Yes sir. एक अच्छी आदमी।
ओके, तो घर खुलने का सैंपल स्पेस 1 और 6 है, रिड्यूस हो गया क्या? <laughs> अरे सैंपल स्पेस 6 था 1 टू 6, लेकिन घर कब खुलेगा? जब 1 या, तो कंडीशन पॉजिटिव होगी ना, क्योंकि सैंपल स्पेस क्या हो गया? रिड्यूस।
आया बेटा देखो, थोड़ा सा ऑनलाइन में हो सकता है कई बार इंटरनेट लैग कर जाए, पर डोंट डिसहार्टन विद दिस, आप वीडियो देख सकते हैं उसमें, क्लास के बाद भी आएगी वीडियो आपके पास, तो उसके लिए परेशान नहीं होना है कभी भी ऐसा, ठीक है बेटा। हम्म, अभी बात मेरी खत्म नहीं हुई है, अभी तो बहुत सारे एग्जाम्पल हैं। अब जैसे मुझे ये बताओ, मेरा एग्जाम्पल सुनना है सबको और गिवन वर्ड नहीं होगा इसमें, पहचानना है कि कंडीशनल है कि नहीं है। A left hander who loves noodles, a left hander who loves noodles, क्या ये कंडीशनल है?
तो प्रोबेबिलिटी कि जो
यस मेरे बेटा, सैंपल्स में, क्योंकि नूडल्स हम सबको पसंद है, लेकिन हमने सैंपल स्पेस किस पे रिड्यूस कर दिया बेटा? सिर्फ लेफ्ट हैंडर्स पे। अरे है कि नहीं? A diabetic patient is more prone to corona. Corona तो किसी को भी हो सकता है, लेकिन डायबिटिक पेशेंट पे रिड्यूस कर दिया सैंपल स्पेस को कि नहीं बेटा? आई होप मेरी बातों को पकड़ रहे हैं आप ढंग से बिल्कुल एकदम। तो मैंने कहीं पे भी गिवन वर्ड नहीं यूज किया था ना। हाँ अच्छा जी, ये सारे एग्जाम्पल कौन से थे? लेमन वाले सारे। आज हमारे एक्चुअरी वाले पे आते हैं, ठीक है। एक्चुअरीज वाले एग्जाम्पल खेले विशाल? नहीं ऐसे बात नाम याद हो जाते हैं मुझे धीरे धीरे करके। एक बच्चा सागर बोला था मेरे नाम याद होनी है आपका, मैं तू आज ही ले, आज की क्लास तेरे पे ही है पूरी। <laughs> अब याद हो गया उसका सागर का नाम। आप अब जैसे अभी शाम को बैचेस आएंगे ना, देखना कैसे फेसेस होते हैं, ऑलवेज स्माइलिंग फेसेस। खुश रहना बहुत ज़रूरी है, पढ़ाई करना सब चीज़ें जीवन का एक हिस्सा है, पर किसी चीज़ को इंजॉय करके करना ना, उस जैसा कुछ भी नहीं है। This is icing on the cake, burden लेके नहीं। मैं भी कितना खुश हूँ, बात कर रहा हूँ, ऐसे आप भी अपने जीवन में प्लीज़ यही चीज़ें अडॉप्ट करना बेटा। खुश रह के ही चीज़ें हो सकती हैं, प्रेशर लेके कभी कुछ नहीं होता। सिर्फ आप परेशान होंगे, अपने पेरेंट्स को भी परेशान करेंगे। रिलैक्स माइंड ना सबको जीत लेता भाई, तो चीज़ों को सीखो और एंजॉय करो बस। लेकिन जिस दिन जो पढ़ाया जाए उसी दिन पढ़ो उसे। आ जाओ मेरी बात। तो विशाल को मैंने बोल दिया, भाई विशाल बाबू, अगर तूने CS1 में टॉप किया तो मैं तेरे को कार गिफ्ट करूंगा होंडा सिटी। अरे कर नहीं रहा हूं, बोल रहा हूं। तो विशाल खुश, मैं ये रही तेरी होंडा सिटी तैयार है बिल्कुल एकदम, लाइट भी पीछे भी लाइट है इसमें, आगे भी है, स्टेयरिंग है। विशाल के फ्रेंड्स फ्रेंड्स भी बैठ गए। अरे ठीक है विशाल, होंडा सिटी। तो विशाल को मैंने बोला अगर बेटा तूने CS1 टॉप किया तो तेरे को होंडा सिटी मिलेगी, और टॉप कर लिया लड़के ने, तो होंडा सिटी ये रही इसकी, फोटो वोटो खिंचवा ली इसने बगल में खड़े बड़े होके ऐसे, और ऐसे खड़े होके और एंजॉय कर रहा है। मैं बोला विशाल तू तो पंद्रह हजार रुपये महीने कमाता है, अगर गाड़ी कहीं ठुक गई तो पैसे कहाँ से लाएगा? बोला फिर क्या करूं मैं, इंश्योरेंस करा ले इसका, इंश्योरेंस कंपनी भरेगी सिर्फ सारा पैसा। अरे क्या करा ले इसका, सही सलाह दी कि नहीं दी? बोला सर आप ही पढ़ाते हो ये सब चीजें, आप ही बता दो क्या होगा प्रीमियम मेरा। मैंने कहा बेटा बीस हजार रुपये प्रीमियम होगा तेरा गाड़ी का, साल का, पूरे साल का बीस हजार रुपये दे दे, पूरे साल के लिए फ्री हो जा, जो भी गाड़ी ठुकेगी कुछ भी होगा इंश्योरेंस कंपनी देखेगी। बोला सर आपका स्टूडेंट को डिस्काउंट नहीं दोगे क्या? तो हमारी इंडियन मेंटालिटी देखिए कहीं पे भी। बोला कोई सबसे लोवेस्ट भी दे रहा होगा ना फ्री में भी, बोला भाई कुछ और भी दोगे इसके साथ? <laughs> मतलब और भी मांगेगा, इंडियन मेंटालिटी है ये, हमारी भी है भाई। तो ये नुकसान की रेंज है, नुकसान जीरो से इन्फिनिटी में होता है कि नहीं होता बताओ? ओके, मैंने बोला विशाल को ठीक है विशाल तेरे को डिस्काउंट दिया, अगर तूने पूरे साल, पूरे साल मुझसे कोई क्लेम नहीं लिया, मुझसे कोई क्लेम, तो जैसे कि तूने आज गाड़ी ली है मान लो एक मार्च को मेरे से 2022 में, और तू दोबारा मेरे पास 28 फरवरी 2023 में आया और तूने पूरे साल कोई क्लेम एक्सीडेंट किया, अपने पैसे ठीक करा लिया, तो मैं तेरे को 50% डिस्काउंट दूंगा। अगर तेरा प्रीमियम बीस हजार रुपये तो कितने रुपए का डिस्काउंट दूंगा इसको? कब दूंगा ये डिस्काउंट? जब वो क्लेम, अरे स्टोरी सब समझ लो ढंग से भाई, अगर एक्सीडेंट हुआ अपने पैसे ठीक करा ले। तो विशाल को लगा यार दस हजार रुपए का फायदा है, चलते हैं चलो। विशाल होली का टाइम था, गाड़ी में दोस्तों को बैठा घूम रहा था, धाम से ठोकी, खर्चा आ गया ढाई हजार रुपए। बताओ क्या विशाल को क्लेम करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? क्यों? क्योंकि अभी फायदा है ना साढ़े सात हजार रुपए का। क्यों बेटा? हाँ, अब अगले साल नए साल के आसपास फिर से गाड़ी ठोक दी इसने, न्यू ईयर पे घूम रहा था दोस्तों को लेके, हैं? <laughs> क्या रैश ड्राइव तो तुमने देखा नहीं, अभी एग्जाम्पल बहुत आएंगे। लड़कियां तो जब भी गाड़ी निकालती हैं तभी ठोकती हैं, <laughs> हमारे पास ऐसे भी एग्जाम्पल है। अब बता भाई, अब भी क्लेम करेगा नहीं करेगा विशाल? क्यों? अब भी ढाई हजार का फायदा है। तो मुझे सारे बच्चे बताओ विशाल क्लेम कब करेगा? <laughs> नहीं नहीं नहीं। <laughs> जब लॉस दस हजार से ज्यादा होगा। अरे जब लॉस दस हजार से, हाँ सही बात, उसके बाद तो इंश्योरेंस खत्म हो गया, क्या करेगा क्लेम करके फिर दोबारा कराना पड़ेगा। हाँ
डिस्काउंट मिलेगा।
फिलहाल इसी साल पे रुक जाते हैं। <laughs> तो विशाल क्लेम करेगा जब लॉस किससे ज्यादा होगा? अब बताओ लॉस का सैंपल स्पेस क्या होता है, कितनी रेंज होती है लॉस की? विशाल के केस में लॉस की रेंज क्या है? अच्छा जी। <laughs> क्या सैंपल स्पेस रिड्यूस हो गया? What is the probability Vishal will make a claim given that if the loss exceeds? अरे है ना बिल्कुल प्रैक्टिकल। लेकिन विशाल के पास होंडा सिटी है, किसी के पास मर्सिडीज होगी तो उसकी रेंज अलग होगी, मारुति 800 होगी तो अलग होगी, तो हर किसी के लिए सैंपल स्पेस अलग अलग होगा ना। तो मतलब 90% प्रॉब्लम्स में कंडीशन प्रोबेबिलिटी ही लगेगी। अरे हर किसी की लॉस की रेंज अलग होगी भाई। I hope you are getting my point guys. Yes, ठीक है। एक और एग्जांपल, एक और बनता है। तो कंडीशन प्रोबेबिलिटी से अपने को यह समझ में आया सर जी कि पहली बात तो सैंपल स्पेस रिड्यूस होगा, चलो ये तो समझ में आ ही गया। फिर अगर सैंपल स्पेस डिफाइंड नहीं है तो उसको क्या करते हैं, अगर तो भी कंडीशन लगेगी, और डिफाइंड है और उसको रीडिफाइन करते हैं तब भी क्या लगता है, कंडीशन लगती है। क्लियर हो गई बात कि नहीं?
Yes sir.
ओके, एक वर्ड है इनकम्प्लीट डेटा या कंप्लीट डेटा। वर्ड क्या है? इनकम्प्लीट या हम स्टैटिस्टिशियंस और एक्चुअरीज इन वर्ड्स का बखूबी इस्तेमाल करते हैं क्योंकि हम आप लोगों से इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट करते हैं। तो क्या हमें हर कोई सच बता देता है? भाई मैं गया इंश्योरेंस कंपनी वाला घर गया हेल्थ इंश्योरेंस करने के लिए, पापा से पूछा कभी पिए ड्रिंक व्रिंक करते हो? अरे नहीं सर, कभी ओकेजनली शादी वादी में। चाहे पीते हो डेली, पर सच बताएँगे? स्मोक करते हो? नहीं नहीं सर, कभी दोस्त ने किसी ने ऑफर कर दी तो नहीं, तो नहीं। बताएगा सच? नहीं। कोई भी क्या हमें सच्ची खबर देता है? नहीं देता ना। हम भी तो एक्चुअली वाले बेवकूफ थोड़ी बैठे हैं, उन्हें पता है पहले सब कुछ। अरे है कि नहीं? तो हम इनकम्प्लीट इंफॉर्मेशन देते हैं। हमें कैसी इंफॉर्मेशन देते हैं सब लोग? इनकम्प्लीट। तो इनकम्प्लीट इंफॉर्मेशन है तो कंडीशनल, हम उसे कंप्लीट करते हैं। अरे है कि नहीं? वो रिड्यूस्ड इंफॉर्मेशन देते हैं ना, कम इंफॉर्मेशन देते हैं, हमें उसको पूरा करना पड़ता है, राइट? तो हमारे एक्चुअरीज में वर्ड होता है इनकम्प्लीट डेटा या कंप्लीट डेटा। आओ तुम्हें समझाएँ, विशाल का जन्मदिन मनाते हैं आज। विशाल कब आता है तुम्हारा बर्थडे? ओ भाई साहब अभी गया है तुम्हारा तो, तो पार्टी वार्टी भाई हमारी बनती तो है यार, अभी तो सेलिब्रेट कर रहे हैं।
चलो एक डील कर लेते हैं। चल विशाल, विशाल एक डील कर लेते हैं मेरे बेटा, तेरे को पसंद आए तो हाँ करियो वरना मत करियो, ठीक? ओके। तो विशाल का बर्थडे है, हमने बर्थडे का बजट फिक्स कर दिया, दस हजार रुपए से ज्यादा का बिल नहीं आएगा। लेकिन विशाल घबरा रहा है अभी तक भी। मैंने कहा जो भी बिल हजार रुपए से ऊपर का आएगा वो मनीष सर देंगे। ये सारा अमाउंट कौन देंगे? मनीष सर देंगे भाई। और ये अमाउंट कौन देगा? विशाल। विशाल आप ठीक है बेटा? हम एक्चुअली हैं फंसाने में कामयाब रहते हैं हम। <laughs> जो दिखता है वो होता नहीं, अभी दिखाते हैं। <laughs> बिल हजार ऊपर से करना ही ऊपर, पर उसमें नुकसान तुम्हारे को ये देखना भी। आ जाओ सारे बच्चे ऑनलाइन वालों, ऑफलाइन आ जाओ, तुम भी मजा आएगा, गप्पे मारेंगे। <laughs> हाँ जी रानू गुप्ता जी, समझ में आ गया ये बात? हम्म। तो भाई अगर पांच सौ रुपए का बिल आया तो कौन देगा? विशाल। और सत्रह सौ रुपए का बिल आया तो हजार रुपए विशाल देगा, सात सौ मैं दूंगा। अरे यही बात हुई ना। और पांच हजार रुपए का बिल आएगा तो पांच हजार में तो हजार विशाल देगा और चार हजार रुपए मैं दूंगा। यही एग्रीमेंट हुआ है भाई हमारा। ओके, तो आ जाओ। तो क्लास में बच्चे बैठे थे बहुत सारे, सबने अपना बर्थडे के लिए फिक्स कर लिया। बोला विशाल का एग्जाम्पल ही हमारे पे सूट करता है सर। तो एक का बिल आया सात सौ रुपये, एक का बिल आया उन्नीस सौ रुपये, एक का आया पांच हजार रुपये। एक क्लब व्लब में जाता था, उसने दस का पूरा कर दिया। एक का छह सौ रुपये आया, एक का नौ सौ पचास आया, राइट। ये बर्थडे के बिल्स आए। तो सब बच्चे खुश, मेरे पास भेजा कि मनीष सर आपको बहुत बोल रहे थे उस दिन, आप आपको पे करना है, एक में नौ सौ रुपया, एक में चार हजार रुपया, एक में नौ हजार रुपया, ये पे करना है आपको। करेक्ट है कि नहीं बताओ जरा, देखो इधर, इधर आओ। क्या मनीष सर को ये पता है कि कितने बर्थडे सेलिब्रेट हुए हैं? कहां पता है? अरे कहां पता है? यहां तो बहुत सारे सेलिब्रेट हुए थे, लेकिन सब बिल में मैं इन्वॉल्व तो नहीं था ना। मनीष सर के पास कौन से वाले बिल की इंफॉर्मेशन है? जो हजार से ज्यादा है। क्या सैंपल स्पेस रिड्यूस हो गया मेरा? अरे कंडीशन उल्टी हुई ना। What is the probability that Manish sir will pay given that if the bill exceeds thousand rupees? अरे यही तो बात कह रहा था मैं। इसको क्या मनीष सर के पास कंप्लीट इंफॉर्मेशन है कि इनकम्प्लीट इंफॉर्मेशन है?
Complete sir.
मैंने अपना वर्ड इंट्रोड्यूस कर दिया आप लोग। जब जब धरती पर इनकम्प्लीट डेटा मिलेगा उसको हम क्या कंडीशन प्रोबेबिलिटी के रूप में देख सकते हैं कि नहीं देख सकते, बताओ बेटा। अरे बोलो भाइयों। आपको बताता हूं मेरे बच्चे, दिव्या, पुष्पेंद्र, सारे ध्यान से सुनो। तुम बोलो क्या चीज, मैंने तुम्हें पहली क्लास में कहा था, लास्ट क्लास में, वी वी एक्चुअरीज, जिस चीज को भी आप काउंट करना चाहते हो कर सकते हो। हम हर चीज को काउंट कर सकता हूं, तुम बोलोगे तो सही। ये तो बर्थडे सेलिब्रेट करना शुरू किया था, अभी तो पता नहीं क्या क्या कर सकता हूं मैं। मतलब जो भी तुम सोचोगे ना, आप उसको नंबर में काउंट या नंबर में कैलकुलेट कर सकते हो। ये मैं प्रूव करना चाह रहा हूं आपको सारी बातें। तो जब आपका आईक्यू लेवल ये सोचने लगे, अरे हाँ सर हर चीज को न्यूमेरिकली देखना, आपको सिर्फ चारों तरफ नंबर्स दिखेंगे, हर चीज नंबर्स में दिखेगी। ये मैं गारंटी है मेरी इस बात की, क्योंकि अभी तक तो हमें लोग पढ़ाते थे, फॉर्मूले कराते थे, क्वेश्चन कर लेते थे हम, किसी ने हमें एप्लीकेशन कराया ही नहीं, ये कहां काम आएगा, क्यों काम आएगा, हम क्यों पढ़ रहे हैं इसको। अरे समझ रहे हो मेरे बच्चों बात? हाँ तो कित-, हाँ वो एक्सपेक्टेड निकालूंगा मैं अभी। एक्सपेक्टेड बिल मेरा कम होगा as compare to the Vishal. हाँ जी बेटा, क्योंकि क्यों ऐसा कम होगा बताता हूं मैं विशाल, सुनना ध्यान से बड़े जात। हजार रुपए से ज्यादा खर्च करने वाले लोग कम होंगे, लेकिन जीरो से हजार करने वाले तो सारे ही होंगे। भाई हर बच्चा हजार क्रॉस कब करेगा? पहले जीरो से हजार में तो होगा ही होगा, लेकिन उसमें से हो सकता है दस परसेंट पंद्रह परसेंट बच्चे हजार के ऊपर जाएं। अरे समझ रहे हो कि नहीं? तो विशाल मतलब आप समझ में आया बेटा आपको या नहीं समझ में आई बात मेरी? हम्म, वो अभी समझा, ये तो इंश्योरेंस का पार्ट है बहुत बड़ा, ये तो समझाएंगे भाई ये सब तो। खैर फिलहाल आज थे कंडीशन पॉलिटी पे, बहुत अच्छे से मैंने कंसेप्ट को कवर किया है। एज अ स्टैटिस्टिक्स में कैसे यूज करेंगे, एक्चुअरीज में कैसे यूज करेंगे, एज अ लेमन कैसे बताएंगे, सब बताया कि नहीं बेटा आपको? और यहां पर सैंपल स्पेस कैच पकड़ के रखना है, रिड्यूस होता है। क्लियर है इतना? Okay, if someone want to write anything can write now. कुछ भी लिखना है तो मुझे बता दो, मैंने कहीं छोड़ा हो कुछ यहां से। ओके,
मुझे क्वेश्चन क्लियर करना था।
हाँ,
अभी आपने एग्जांपल दिया लास्ट में विशाल का मतलब बर्थडे था, उसमें हमने बहुत सारे वो स्पेंड दिखाए कि सेवन हंड्रेड किसी का इतना आ रहा है।
हम्म, हम्म, हाँ, हाँ,
तो सर हम तो पर्टिकुलर विशाल पे ही फोकस करेंगे ना उस चीज से, हम क्वेश्चन तो विशाल।
नहीं नहीं, मैं ये यहाँ ये समझाना चाह रहा था बेटा, इनकम्प्लीट सैंपल और कंप्लीट सैंपल की इंफॉर्मेशन देना चाह रहा था कि मनीष सर के पास क्या सभी बच्चों के ये जिस अम, मनीष सर को जिस बिल में जीरो रुपए देना था, देना नहीं था, क्या उसकी इंफॉर्मेशन है मनीष सर को?
मनीष सर को कौन से वाले बिल की इंफॉर्मेशन जो हजार रुपए से ज्यादा है, राइट? तो इसका मतलब बेटा मेरे पास सारे बिल की इंफॉर्मेशन नहीं है ना, तो मेरा डेटा कंप्लीट है कि इनकम्प्लीट? तो इसलिए इनकम्प्लीट वर्ड लगाया बेटा। और सैंपल स्पेस भी रिड्यूस हो गया बेटा। पहले बिल था जीरो से इन्फिनिटी या जीरो से दस हजार, अब बिल हो गया। अब अब सुन मेरी बिटिया, सुन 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 सुन, मीन मीन निकालते हैं बिल का। इसका मीन जीरो से दस हजार का मीन हो गया A plus B by two, तो पांच हजार मीन हो गया ना पूरे बिल का। इसका मीन क्या हुआ? हजार प्लस दस हजार डिवाइड बाय टू।
Fifty five.
क्या बहुत मेरे जो मीन क्लेम मीन, मीन बिल है और जो टोटल बिल है उसमें बहुत ज्यादा फर्क आ रहा है क्या? अरे बताओ, बहुत ज्यादा फर्क, जबकि यहां पर ज्यादा लोग होंगे, यहां पर कम लोग होंगे।
Yes sir.
दोनों का मीन कंपेयर किया मैंने, A plus B by two ऐसे ही मीन होता है ना बेटा, दो चीजों को ऐड करो डिवाइड बाय टू कर दो, तो पूरा जो टोटल बिल का मीन आ रहा है पांच हजार आ रहा है, और जो मैं पे कर रहा हूं वो क्या क्या आ रहा है, पचपन सौ रुपए।
Yes.
तो बहुत ज्यादा फर्क आ रहा है क्या? नहीं ना।
No sir.
अरे है कि नहीं, समझ में आया कि नहीं? और लेकिन मेरे मेरे पास कम लोग पहुंचेंगे, विशाल के पास तो हर कोई पहुंचेगा, क्योंकि विशाल तो जीरो से हजार कर रहा है, तो वहां फ्रीक्वेंसी भी ज्यादा होगी, मेरे पास फ्रीक्वेंसी भी क्या होगी, कम।
सर बट जो कंडीशन थी थाउजेंड रुपीज वाली वो तो विशाल की है।
मैं सब बच्चों के लिए फिर बात पे सब पे अप्लाई कर दिया बेटा, हटा मतलब विशाल बेचारा फंस गया, ले भाई विशाल हटा दिया, सब स्टूडेंट्स लिख देता हूं यहां पर। अब ठीक है मेरी बिटिया, तो नेक्स्ट प्लीज, कंडीशनल प्रोबेबिलिटी समझ में आया बेटा? हम्म हम्म। अब इसके बाद एक फॉर्मूला और है जो बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, इंडिपेंडेंट। वर्ड इंडिपेंडेंट के बिना भी हमारी गाड़ी चलने वाली नहीं है। क्यों सर ऐसा? अरे ऐसा थोड़ी होगा कि विशाल ने पार्टी दी तो पूरा मोहल्ला पार्टी दे देगा। विशाल अपना बैंक में गया अकाउंट खुलवाने, क्या सबका अकाउंट खुल जाएगा? नहीं, हर कोई अपना अकाउंट इंडिपेंडेंटली खोलेगा ना। देखो हमारा जीवन कैसे चलता है, हम सब लोग अपना अपना एग्जाम इंडिपेंडेंटली देते हैं, ऐसा माँ बाप सोचते हैं। <laughs> है ना, या चीटिंग करके देते हैं। हाँ, हम ज्यादातर इंडिपेंडेंटली, लेकिन सब लोग, सब बच्चे पास फोर्टी परसेंट से ऊपर वाले सारे पास होते हैं। देखो आइडेंटिकल, सबके लिए पास का क्राइटेरिया सेम है कि नहीं?
Yes sir.
आप बैंक में अकाउंट खुलवाते हो, सब लोग अपना अपना इंडिपेंडेंटली खुलवाते हो, लेकिन जब बैंक रेट ऑफ इंटरेस्ट देता है आपको, सबको आइडेंटिकल देता है ना।
Yes sir.
हम्म, तो हमारी जो कहानी है वो इंडिपेंडेंट एंड आइडेंटिकल से जुड़ी हुई है। तो पहले हर चीज इंडिपेंडेंट होनी बहुत जरूरी है।
अरे ठीक है, इंडिपेंडेंट का मतलब कि ए बी के होने से ए की प्रोबेबिलिटी पे कोई फर्क नहीं पड़ रहा, ए के होने से बी की प्रोबेबिलिटी पे कोई फर्क नहीं पड़ रहा, तो both the events are independent. हाँ, तो then probability of A intersection B का फॉर्मूला ये होता है बेटा, probability of A given B into probability of B. होता है कि नहीं होता पहले बताओ ये। अरे अभी तो कराया था, ए गिवन बी बराबर होगा मेरे बेटा, आज तो बातें की हैं अभी भी हमने, अब नेक्स्ट क्लास से हमारा चैप्टर जीरो स्टार्ट होगा, इसको इधर मल्टीप्लाई कर दो तो इंटरसेक्शन बी आ जाएगा ना बेटा। अरे बोलो, और ए और बी इंडिपेंडेंट हैं तो probability of A given B क्या हो जाएगा? तो अगर कोई दो इवेंट्स इंडिपेंडेंट हैं तो probability of their intersection is equal to product आएगा ना, और डिसजॉइंट है तो probability of their union is equal to sum of their probabilities. तो कभी भी कोई भी दो इवेंट्स इंडिपेंडेंट हैं तो प्रोबेबिलिटी ऑफ देयर इंटरसेक्शन किसके बराबर होगा बेटा? प्रोडक्ट ऑफ द प्रोबेबिलिटी के बराबर हो जाएगा। अरे क्लियर हो गया आपको मेरी बात? ओके उतारो। So here we got the introduction of probability और सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्मूला हमने ढंग से समझ लिया। Thank you very much for joining us.